Hello everyone and welcome to my channel smart home science. तो आज हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं stages of Dyeing. इससे पहले की वीडियो में हम हम कवर कर चुके हैं डाइंग के बारे में, तो करते हैं स्टार्ट। अगर हम बात करें stages of Dyeing की, तो जब डाइंग चैप्टर के बारे में डिस्कस कर रहे थे तब भी हमने ये समझा था कि जो डाइंग है वो फाइबर स्टेज में भी की जा सकती है, यार्न स्टेज में भी, फैब्रिक स्टेज में भी एंड गारमेंट गारमेंट स्टेज में भी जो है डाइंग प्रोसेस की जा सकती है। ठीक है, तो करते हैं आज हम स्टार्ट सबसे पहले फाइबर डाइंग से। तो जब सभी को पता है कि जो टेक्सटाइल की स्मॉलेस्ट यूनिट होती है वो कौन सी होती है, फाइबर होती है। फाइबर से यार्न और यार्न की बात करें फैब्रिक। तो जब फाइबर से यार्न में जाती हैं तो वो स्पिनिंग प्रोसेस और यार्न से फाइबर में वीविंग, नीटिंग, फेल्टिंग इन सब के बाद और फैब्रिक से गारमेंट में आती है। तो अगर हम बात करें फाइबर की, तो सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट टेक्सटाइल की क्या है, फाइबर है। तो हम बात करते हैं फाइबर की, तो फाइबर डाइंग का मतलब क्या है कि जब रेशे की अवस्था में ही रंगाई की जाती है तो उसको फाइबर डाइंग कहा जाता है। यानी आप बोल सकते हैं कि जो रॉ मटेरियल मिला उसको ही जब रंग दिया जाता है तो उसको क्या कहा जाता है, फाइबर डाइंग। या बोल सकते हैं कि जब रेशे की अवस्था में ही रंगाई की जाती है तो फाइबर डाइंग कहा जाता है। और इस रेशे में जब रंगाई की जाती है तो रंग पक्का होता है। पक्का क्यों होता है, क्यों? क्योंकि अंदर तक अच्छी तरह से प्रवेश कर जाता है और ज़्यादा टाइम तक चलता है, और जब ज़्यादा टाइम तक चलेगा वो चीज़ कैसी होगी, टिकाऊ होगी। तो फाइबर डाइंग की जो स्टेज है उसी में अदर है stock dyeing, top dyeing, toe dyeing. तो अगर हम बात करें स्टॉक डाइंग की, तो स्टॉक डाइंग भी कैसी स्टेज की डाइंग है, फाइबर स्टेज की डाइंग है। और इसमें क्या किया जाता है कि जो स्टेपल फाइबर्स होते हैं, यानी स्टेपल फाइबर और फिलामेंट फाइबर्स होते हैं। स्टेपल फाइबर कौन से होते हैं, जो छोटे रेशे होते हैं, फिलामेंट फाइबर्स वो होते हैं जो कि लंबे रेशे होते हैं। ठीक है, और फिलामेंट फाइबर को हम शॉर्ट स्टेपल फाइबर में कट करके बदल सकते हैं। तो स्टेपल फाइबर की बात करें तो जितने भी प्राणी जगत के होते हैं, नेचुरल फाइबर्स होते हैं, वो कैसे होते हैं, स्टेपल फाइबर होते हैं सिल्क को छोड़कर। तो हम बोल सकते हैं कि स्टॉक डाइंग के अंदर क्या किया जाता है कि जो स्टेपल फाइबर होता है उसकी रंगाई की जाती है और उसी को स्टॉक डाइंग कहा जाता है। Before being spun into yarns, यानी यार्न्स में चेंज करने से पहले की जो अवस्था में डाइंग की जाती है स्टेपल फाइबर को, वो क्या कहलाती है, स्टॉक। क्योंकि फाइबर को स्पिनिंग करने के बाद तो यार्न में चेंज किया जाता है, लेकिन हमें किसमें रंगाई करनी है, फाइबर स्टेज में, तो यार्न से पहले ही तो स्टेज होगी ना फाइबर। तो जब स्टेपल फाइबर को रंगा जाता है तो उसको स्टॉक डाइंग कहा जाता है। वहीं अगर हम बात करें टॉप डाइंग की, तो टॉप डाइंग कुछ नहीं है बल्कि एक कोम्ड वूल सिल्वर को रंगने की विधि है, यानी वस्टेड वूल को, बेस्ट क्वालिटी की वूल को रंगने की विधि है, वस्टेड वूल को रंगने की विधि है। और टॉप डाइंग की जो प्रोसेस होती है उसमें वस्टेड वूल फाइबर को रंगा जाता है और ये डाई अच्छी मानी जाती है क्योंकि इसमें वेस्टेज नहीं होता। वेस्टेज क्यों नहीं होता? क्योंकि इसमें डाई कब की जाती है कि जब हम वूल के फाइबर को स्ट्रेट कर लेते हैं और कैसे कर लेते हैं, उसमें से छोटे फाइबर को अलग कर देते हैं, और जब इस स्टेज में डाई की जाती है तो इससे वेस्टेज भी बच जाती है। और ये जो होती है इसमें लूप्स में उसको रेशे को लपेट दिया जाता है और डाई सॉल्यूशन में डाल दिया जाता है और फिर जो है डाई को सर्कुलेट किया जाता है और इस मेथड में जो डाई मिलती है वो इवन डाई मिलती है, यानी एक समान जो है रंगाई मिलती है। और तो टॉप डाइंग किस पे की जाती है? वस्टेड वूल पे की जाती है। वहीं अगर हम बात करें टो डाइंग की, तो टो डाइंग जो की जाती है वो फिलामेंट फाइबर्स पर की जाती है। फिलामेंट फाइबर्स मतलब जो लंबे रेशे होते हैं और उन पे की जाती है। और जो टो डाइंग होती है वो किस पे की जाती है? फिलामेंट फाइबर पर की जाती है। Before they are cut into short staple fibre, short staple fibre में कट करने से पहले यानी फिलामेंट फाइबर में जब रंगाई की जाती है तो वो टो डाइंग से की जाती है। वहीं अगर हम बात करें सॉल्यूशन पिगमेंटिंग और डोप डाइंग, डोप डाइंग को सॉल्यूशन पिगमेंटिंग के नाम से भी जानते हैं, इसको स्पन डाइंग के नाम से भी जानते हैं और ये सिंथेटिक फाइबर्स को डाइंग करने की प्रोसेस है। कौन सी? डोप डाइंग, ठीक है। और इसमें क्या किया जाता है, अगर हम बात करें डॉप डाइंग की, तो डॉप डाइंग में जितने भी आपके आर्टिफिशियल फाइबर हैं उनको रंगने की विधि होती है और इसमें जो भी आपका सॉल्यूशन होता है यानी जो स्पिनिंग सॉल्यूशन है उसको स्पिनिट में गुजारने से पहले ही जो पिगमेंट्स हैं या डाइज है उसमें घोल दिया जाता है सॉल्यूशन में और फिर जो है सिंथेटिक फिलामेंट्स को प्रोड्यूस किया जाता है, ठीक है। तो ये थी आपकी क्या फाइबर स्टेज की डाइंग। वहीं हम बात करते हैं कि फाइबर जब डाइंग स्टेज में डाइंग कर रहे हैं तो उसके क्या क्या बेनिफिट्स है। सबसे पहले तो क्या होती है कि एक यूनिफॉर्म डाई जो है मिल जाती है, यानी एक समान रंगाई प्राप्त हो जाती है क्योंकि अलग अलग रेशे बिना किसी प्रतिरोध के रंगे जाते हैं। The dye penetrates well into the fibres and so the problem of croaking is avoided. कहने का मतलब क्या है कि डाई रेशो में अच्छी तरह से प्रवेश कर जाती है तो क्रोकिंग की समस्या से भी बचा जा सकता है। By mixing of the dyed and undyed fibres before spinning it is possible to get unique effect. कहने का मतलब क्या है कि कताई से पहले रंगे और बिना रंग, क्योंकि कुछ तो फाइबर्स को हमने रंग लिया लेकिन कुछ फाइबर ऐसे हैं जिनको नहीं रंगा, और जब हम ऐसे रंगों को मिलाकर अद्वितीय प्रभाव उत्पन्न कर सकते हैं। तो ये थी एडवांटेजेस। वहीं अगर हम बात करें यार्न डाइंग की, तो वहीं अगर हम बात करें यार्न डाइंग की, तो यार्न डाइंग जो है उसमें क्या किया जाता है कि यानी जो फाइबर है, जो स्मॉलेस्ट यूनिट है, वो अब किसमें स्पिनिंग के द्वारा किसमें चेंज हो गई, यार्न में चेंज हो गई। अब जब धागे की अवस्था में जब रंगाई की जाती है तो उसको किसके नाम से जाना जाता है, यार्न डाइंग के नाम से जाना जाता है। यानी फाइबर, फाइबर से यार्न और यार्न से फैब्रिक, फैब्रिक से गारमेंट। तो स्पिनिंग प्रोसेस के द्वारा जब कताई के द्वारा ये यार्न स्टेज में आ गया और जब इसी स्टेज में आगे डाइंग की जाती है तो उसको क्या कहा जाता है, यार्न डाइंग कहा जाता है। और in this stage of dye the dye penetrates to the core of the yarn, यानी इसमें क्या होता है कि रंगाई के चरण में रंग सूत के मूल भाव में प्रवेश कर जाते हैं। आगे हम बात करते हैं कि several forms of yarn dyeing की। जैसे हमने किसकी बात की थी, फाइबर स्टेज में डिफरेंट फॉर्म्स की बात की थी। वहीं हम यार्न डाइंग में भी डिफरेंट फॉर्म्स की बात की। सबसे पहले स्किन डाइंग की बात करें तो इसमें लच्छों की, जब धागों को लच्छों के रूप में लपेट दिया और फिर जब डाई प्रोसेस की गई, रंगाई प्रक्रिया की गई, तो उसको बोलते हैं स्किन डाइंग। वहीं अगर हम बात करें पैकेज डाइंग की, तो पैकेज डाइंग में क्या होता है कि जब यार्न है, धागे की स्टेज है, तो धागे को ही हम रंगाई करेंगे। तो जब धागे यार्न को क्या किया जाता है, एक कोन्स पे या फिर पैकेजेस की फॉर्म में उनको रैप की लपेट दिया जाता है और जब डाई की जाती है तो उसको पैकेज डाई कहा जाता है। वार्प बीम डाइंग में क्या किया जाता है कि जब यार्न्स को बीम पर लपेट दिया जाता है या वॉर्प बीम पर लपेट दिया जाता है और जब डाई की जाती है तो उसको वार्प बीम डाई कहा जाता है। स्पेस डाइंग क्या होता है कि स्पेस डाइंग में क्या किया जाता है कि एक डिफरेंट कलर्स जो है यार्न्स के इसमें बनाए जाते हैं और उसमें सारे रंग को, वूल यार्न्स को नहीं रंगा जाता, बल्कि कुछ कुछ लेंथ से उनको रंग दिया, कहीं कहीं से छोड़ दिया। इस तरीके से डाइंग की जाती है और उससे बहुत डिफरेंट कलर्स की जो है यार्न्स जो है क्या मिलती हैं और ठीक है, तो इस तरीके से जो है स्पेस डाइंग की जाती है। वही अगर हम बात करें कि क्या क्या फीचर्स हैं यार्न डाइंग के, कि जब यार्न स्टेज में हम डाई कर रहे हैं, सबसे पहला जो प्राइमरी रीज़न है डाइंग करने का यार्न्स में वो क्या है कि जब बुनाई प्रक्रिया में अलग अलग रंग के धागों से क्या कर सकते हैं, इंटरेस्टेड चेक, धारियां और पट्टियां बना सकते हैं। और सेकंड क्या है कि जब सूत से रंगे कपड़े आमतौर पर चमकीले और गहरे रंग के मिलते हैं, यानी जब आप यार्न से, धागे से फैब्रिक में ही तो चेंज होगा, यार्न से फैब्रिक में ही चेंज होता है ना, तो जब यार्न से आप फैब्रिक बनाएंगे तो उसमें आप डिफरेंट रिचर कलर के, यानी बिल्कुल गहरे गहरे रंग के जो है आप फैब्रिक तैयार कर सकते हैं। वहीं अगर हम बात करें पीस डाइंग की, तो पीस डाइंग बोलिए, फैब्रिक डाइंग बोलिए, कि जब कपड़ों को रंगा जाता है, जो कपड़ा बन के आया है यार्न के बाद आपका, और जब क्लोथ को डाई किया जाता है तो उसको पीस डाइंग या फिर फैब्रिक डाई के नाम से जाना जाता है। इसमें भी वेरियस फॉर्म्स आपको डाई देखने को मिलेंगी। सबसे पहले हम बात करते हैं bag dyeing, zig dyeing, pad dyeing, jet dyeing, beam dyeing. Question पूछा जा सकता है कि पैड डाइंग किस स्टेज की डाइंग है, तो आप नॉर्मली आंसर दे सकते हैं कि फैब्रिक डाइंग की। सबसे पहले अगर हम बात करें बैक डाइंग, तो बैक डाइंग क्या होती है, तो बैक डाइंग जो यूज़ की जाती है वो फैब्रिक्स जो लंबे लंबे लेंथ के फैब्रिक होते हैं उनके कंटिन्यूसली डाइंग करने के लिए यूज़ की जाती है। और इसमें क्या किया जाता है बैक डाइंग में कि जो मटेरियल है, यानी जो आप फैब्रिक को ही तो रंग रहे हैं तो फैब्रिक मटेरियल हुआ, तो उसको क्या किया जाता है, रस्सियों के रूप में डाई बाथ में से गुजारा जाता है विदाउट एनी टेंशन, बिना किसी तनाव के। The rope of the fabric passes over a rail on to a reel which immerse to dye and draws. इसमें क्या होता है कि जो बैक डाइंग है, जब अपने रस्सियों के रूप में अपने कपड़े को डाई बाथ में डाल दिया है बिना किसी तनाव के, तो अब वो किस पे लिपट जाएगा, रील पे, और फिर वो उसको डाई के अंदर डालेंगे और डाई के अंदर से क्या कर लेंगे, उसको कपड़े को खींच लेंगे। और ये तब तक प्रोसेस रिपीट किया जाता है जब तक कि हमें अपनी मन मर्जी चाहे जो है डाई नहीं मिल जाती है। फिर अगर हम बात करें जिग डाइंग की, तो जिग डाइंग में क्या किया जाता है, the fabric in zig dyeing is held on rollers in open width and it is passed through a deep dye bath until the desired shade is achieved. इसमें क्या होता है कि खुली चौड़ाई में कपड़े को रोलर्स के ऊपर रखा जाता है और जब तक कि हमें जैसी शेड चाहिए वो नहीं मिल जाती तब तक कि हमें डाई बाथ से उसको क्या किया जाता है, कपड़े को गुजारा जाता है। और this reduces fabric tendency to crack और क्रीज। और इसमें क्या होता है कि कपड़े को फटने और सिकुड़ने की प्रवृत्ति भी कम हो जाती है। वहीं अगर हम बात करें पैड डाइंग की तो पैड नाम क्यों पड़ा? क्योंकि इसमें मशीन यूज की जाती है डाइंग करने के लिए, जिसका नाम है डाई पैड, तो इसलिए नाम पड़ा पैड डाइंग। इसमें क्या किया जाता है, कपड़े को हैवी रोलर्स के बीच से गुजारा जाता है जो कि डाई को कपड़े के अंदर फिक्स कर देते हैं और जो एक्स्ट्रा डाई है उसको निकाल दिया जाता है। फिर डाई को कपड़े के अंदर सेट करने के लिए ही चैम्बर से गुजारा जाता है, फिर फैब्रिक को धुला जाता है और सुखाया जाता है। तो इस तरीके से ये फैब्रिक पे डाई की जाती है। फिर अगर हम जेट डाइंग प्रोसेस की बात करें तो इसमें भी फैब्रिक रस्सियों के रूप में रखा जाता है हीट ट्यूब पर, और जहाँ पे डाई सोल्यूशन को हाई प्रेशर के साथ उस पर डाल दिया जाता है और फैब्रिक ट्यूब्स के साथ घूमते रहते हैं और सॉल्यूशन जो है कपड़े से ज़्यादा तेजी के साथ उनको कलर करते रहते हैं। इसमें जो है बहुत कम टेंशन दी जाती है और जिसकी वजह से ये डिलिकेट फैब्रिक्स को डाई करने के लिए सूटेबल होती है। कौन सी? जेट डाइंग। तो ये याद रखना आप। High temperature dyeing is also possible Bost machine के द्वारा। फिर अगर हम बात करें कि क्या क्या एडवांटेजेस होती हैं तो ये अदर फैब्रिक डाई के मुकाबले मतलब सस्ती होती है और वुवन नीटेड दोनों फैब्रिक पे ही यूज की जा सकती है और इसमें जो है वेस्टेज अवॉइड होता है, क्योंकि जैसा जो ट्रेंड में कलर चल रहा है हम उस कलर को ही क्या कर देते हैं, कपड़ों को डाई कर देते हैं। जैसे होता है ना कि इस बार ये कलर ट्रेंड में चला, अब पिंक चल रहा है, अब पर्पल चल रहा है, अब सी ग्रीन चल रहा है कलर ट्रेंड में, तो उसके अकॉर्डिंग जो है कपड़ों को डाई की जाती है और इससे वेस्टेज भी बच जाता है। वहीं अगर हम बात करें गारमेंट डाई की, तो गारमेंट डाई में क्या होता है कि जब when the finish textile product such as apparels और गारमेंट को डाई किया जाता है तो उसको गारमेंट डाई कहा जाता है। तो अब हम देखेंगे कि हमने कौन कौन सी स्टेजेस ऑफ टेक्सटाइल डाई की। तो हमने फाइबर स्टेज में कौन कौन सी डाई का पढ़ा था, स्टॉक डाइंग को पढ़ा था, वूल सिल्वर, तो टॉप डाइंग की बात करिए, डॉप डाइंग की जितने भी मैनमेड फाइबर है उनको डॉप डाइंग से रंगा जाता है। फिर यार्न की स्टेजेस में हमने बात करी skin dye, package dye, warp beam dyeing और स्पेस डाइंग की बात की थी। वहीं फैब्रिक की बात करें तो हमने बीम डाइंग की बात करी, जिग डाइंग की, पैड डाइंग की, जेट डाइंग की, और फिनिश्ड प्रोडक्ट्स को प्रोडक्ट डाइंग के द्वारा रंगा जाता है। और जो ब्लेंडेड फैब्रिक्स होते हैं, यानी जो दो फैब्रिक्स को मिला के जो बनते हैं, जो फाइबर्स को मिला के, जैसे कि टेरीकोट हो गया है ना, दो कपड़ों दो उनको बना के मिल रहे हैं अलग अलग, जैसे कि नेचुरल सिंथेटिक फाइबर्स को मिला लिया और बन गए कपड़े फैब्रिक, तो उनको बोलते हैं ब्लेंडेड फैब्रिक। तो उनमें जो डाई की जाती है यूनियन डाइंग और क्रॉस डाइंग का जो है यूज किया जा सकता है। क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि क्रॉस डाइंग और यूनियन डाइंग किस पे की जाती है। तो क्रॉस डाइंग में क्या होता है कि अलग अलग रेशो को रंगने के बाद इसमें जो है डिफरेंस नजर नहीं आता है, बल्कि यूनियन क्रॉस डाइंग में जो है डिफरेंस नजर आता है। लेकिन यूनियन डाइंग में क्या होता है कि यूनियन डाइंग में जब दो अलग अलग प्रकार के जब रेशो को रंगा जाता है, मतलब वीविंग के द्वारा जब दो अलग अलग प्रकार के फाइबर्स के द्वारा वीविंग प्रोसेस के द्वारा जब फैब्रिक तैयार होता है, जैसे कि नायलॉन ले लिया, वूल ले लिया, है ना, तो उसमें जो है जब हम डाई करते हैं तो उसमें एक समानता रहती है, लेकिन क्रॉस डाइंग में जो एक समानता नजर नहीं आती है। तो ये थी आपकी आज का टॉपिक कंप्लीट होता है और I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, पसंद आई होगी, समझ आया होगा, टॉपिक आपको क्लियर हुआ होगा। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक में नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you.